हेलो सुदेंट्स टूड़ेश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टि अलग अलग डाइजिस्टिक फोले होते हैं जो हमारे फूड को डाइजस्ट करने का काम इति आ है थैर फूड इंसकंप तो फूड है ज़ो देस्ट प्रव अनची टू पर पाड़िड़ बरस ले पाइगी जब वह अब बोडी itt को प्रॉपरली एनर्जी मिल पाएगी डूरिंग डाइजेशन लार्ज इन्सॉलीबल पीस ओफूड देखो इन्वोर्मेंट से हम फूड मैटेरियल लेते हैं वह काफी ज़्यादा कॉंप्लेक्स होते हैं जिनको हम सैल को ड्रेकली नहीं दे सकते तो और वह इन्सॉलीबल फ तो मैं आपको सीधा बताऊंगा कि कैसे वह डाइजेशन होता है तो एक बार इसको जो फिगर है उससे समझ लेते हैं यहां पर जो सबसे पहले जो फूड है हमारा माउथ के अंदर एंटर करेगा माउथ या बकल कैविटी इसको बोलेंगे इसके अंदर सबसे पहले टित हो करतेलेंगे फूड के मितेलि вже को प्रेकडाउण करने का काम करिएंगे उसके बाद यहां पर सलाइवा निकालेगे यो मोह में पानी आ जाना वो लेका हूँ होता है यह क्या करता है फूड को बना और प्र्रोपर्ली मिक्स कर देता है सोफ्ट बना देता है ताकि आगे फू पाइप उसमें ना चला जाए यह डिसाड़ करता है यहां पर फैरिक्स फैरिक्स और गन है मतलब फैरिक्स जो पार्ट है वो यही काम करेगा उसके बाद जो फूड मूव करेगा दीर दीर ऊसो फैगस में पेरेसलेटिक मूवमेंट बोलते हैं उसको दीर-दीर वो फिर आए जलना स्टार्ट होगा Small Intestine के अंदर क्या होता है properly digestion होता है food का यहां पर जो carbohydrate है वो सुगर में convert हो जाएगा finally fat है वो fatty acid और glycerol में और protein यहां पर convert हो जाएगा amino acid में यहां पर अब बात करते हैं Small Intestine में जो food है हमारा बिल्कुल छोटा हो जाता है soluble form में convert हो जाता है तो वहाँ पर उंगली जैसे structure finger like structure होता है जिसको हम willy बोलते हैं तो willy की दूसरी तरफ blood stream होती है काफी सारी तो यहाँ से वो willy क्या करती है जो भी food के soluble substance है उसको कहाँ transfer कर देती है blood के अंदर transfer कर देती है और वो blood क्या है हर एक cell के पाउस पहुंचता है हर एक body organ तक पहुंचता है और उस energy को वाँ मतलब जो food substance है वाँ तक पहुंचा देता है उसके बाद properly digestion होने के बाद में जो food है हमारा सबसे जो long tube है वो उसके अंदर small intestine है उसके बाद small intestine के बाद में जो food हमारा पहुंचता है वो पहुंचता है इस बड़ी आंतमी large intestine के अंदर यहाँ पर जो बचा खुचा पानी है वो ही आप जो कर देती है यह जो विल्ली होती है उसके बाद जो undigestive food है जो हमारे काम का नहीं है वो एनस के दवारा बहार निकल जाता है तो हमें food को breakdown करना है तो वहाँ पर दो प्रकार के action लगेंगे physical action और chemical action physical action में क्या कौन होगा मतलब वहाँ पर chemical कोई काम नहीं करेगा physical रूप से हम क्या करेंगे food को break करने का काम करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले जो काम करेंगे वो हमारे teeth करेंगे वो food को क्या करेंगे ताकि वो क्या होंगे मतलब break कर देंगे वो solid food को छोटे-छोटे piece के अंदर churning by the stomach to mix the food with the gastric juice वहाँ पर मन्थन होगा इस stomach के अंदर क्या होगा कुछ gastric juice निकलेंगे वो क्या करेंगे मतलब थोड़ा बहुत यह relax वगरा contraction वगरा करेंगे इससे क्या होगा जो food के अंदर क्या है gastric juice वहाँ पर mix हो जाएंगे तो यह एक physical method है उसके बाद बात करते है chemical action मतलब chemical का मतलब enzymes bio catalyst होते हैं यह enzyme यह क्या करेंगे मतलब जो food को क्या करेंगे simpler substance में convert करने काम करेंगे वो क्या करेंगे प्रोटेन को amino acid में तो enzymes क्या होते हैं यह digestive juice होते हैं जो मतलब की digestive system के अंदर जो cells होते हैं वो यह त्यार करते हैं the elementary canal is a long tube ट्रेक्ट तो यह elementary canal का मैंने पहले बता दिया माउस से लेके एनस तक जो भी यह मतलब long tube है यह वाली यह वाली जो ट्यूब है जिसके अंदर stomach है small intestine है large intestine है यह पूरी की जो long tube है उसको हम क्या बोलते हैं elmenetic canal या gut बोल सकते हैं उसके बाद जो अलगलर digestive enzymes हैं जैसे mouth के इंदर celery glands क्या करेगी amylase enzyme निकालेगी stomach के इंदर gastric glands होगी pancreas के इंदर pancreatic juice निकलेंगे liver के इंदर bile juice निकलेगा small intestine के intestine and glands होगी यहां पर mouth के इंदर amylase होगा जो starch को sugar में convert कर देगा stomach के इंदर प्रोटीन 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 जो enzyme है प्रोटीन को peptides और amino acid में convert कर देगा उसके बार जो pancreatic juice है उसमें तीन प्रकार के enzymes निकलेंगे trypsan, carboxy, peptides, amylase और यह लाइपेज मतला सारे enzyme है यह अलग रहा है जैसे प्रोटीन को कोई digest कर रहा है कोई lipids को को स्टार्च को तो finally एक इंदर कर देंगे sugar और amino acid के अंदर उसके बार bile से क्या निकलेगा? bile juice निकलेगा यहाँ पर जो liver है उसके अंदर एक gallbladder होता है उसके अंदर bile juice होता है वो क्या करता है? उसके अंदर bile juice होता है जो fats glycerol को fatty acid में convert कर देंगे small intestine के अंदर bile intestine glands होता है जिसके अंदर juice निकलेगे यह मतलब enzymes बोल सकते है amino peptides और maltase निकलेगा यह क्या करेगा? peptides और maltase को glucose और simple sugar में convert कर देंगे मतलब जो भी बच्ची कुछी carbohydrate है उसको क्या है? क्या है? convert कर देंगे उसके अंदर हम बाज करते हैं digestion in mouth मतलब mouth के अंदर क्या क्या वहाँ पर होता है? food is ingested by us through mouth तो मतलब जो ingestion का काम होता है हमारे सबसे पहले जो food है वो कहाँ enter करेगा? mouth के अंदर enter करेगा तो यहाँ पर mouth के अंदर तीन चीजे आपको मिलेगी, tongue मिलेगा, teeth मिलेगी और slavery glands मिलेगी tongue क्या करेगी? food को mix करने का काम करेगी, teeth क्या करेंगे? वो क्या करेंगे? जो solid food है उसको break करने का काम करेंगे जो slavery glands आपको मैंने बता दिया, उसके अंदर से saliva निकलेगा, watery fluid निकलेगा, जो क्या करेगा? उसमें एक enzyme होगा saliva mileage और यह क्या करेगा? food को काफी नरम बना देगा, soft बना देगा जो process of chewing is called mastication, जो चबाने की process उसको mastication बोलते हैं, यहाँ पर अलग अपको teeth दिख रहे हैं, incidure, canine, premolar और molar teeth क्या होते हैं, teeth क्या करते हैं, हमारे जो food को मतलब कट करने का काम करते हैं, काटने का काम करते हैं, छोटा बनाने को उसका काम करते हैं तो सबसे पहले जो food teeth का type है, incidure, there, these are the front eight teeth, मतलब जो आगे वाले आठ जो दान्त है, उनको हम incidure बोलेंगे, मतलब अलग अलग जबड़े में, उपर वाले जबड़े में, चार और नीचे वाले जबड़े में भी चार, यह क्या होते हैं, flat होते हैं, सम्तलों होते हैं, chisel shape teeth, मतलब छेनी के अकार के होते हैं, well adapted for cutting and biting, मतलब food को काटने का काम करेंगे, the destruction of hard layer of tooth animal, animal जो हमारा सबसे hardest सबसांस है, जिससे tooth बने होते हैं, outer layer, यदि मानलो food की, मतलब हमारे दान्तों की खराब होगे, तो इसको हम tooth डिके बोलते हैं, यह क्यों होती है, कई बार क्या होते है, food particles हमारे दान्तों में जमे रह जाते हैं, तो वो finally, मतलब हमारे एक acid generate होता है, वो acid क्या करता है, हमारे जो tooth है, उनको खराब कर देगा, तो उसको हम tooth डिके बोलेंगे, canines, दूसरा जो part है, वो canine है, one canine each is found on either side of incisor of hija, तो मतलब जबडे में, हर एक जबडे में incisor के side में, क्या होता है, जो तित होते हैं, उसको canine बोलते हैं, these round sharp and pointed तित होते हैं, मतलब यह तिखे होते हैं, बिलकुल, तिखे कार के होते हैं, और जो क्या काम करते हैं, काफी तेज होते हैं, well adapted to hold and tear the food, तो मतलब food को काटने का काम करेंगे, और उसको मतलब पकड़ने का काम करेंगे, hold करने का काम भी करेंगे food को, pre-mollars, there are two pre-mollars on each side of each jaw, there are the flared surface, मतलब दो होंगे यह, हर एक small grooves, तो इसके अंदर क्या होगा, मतलब है, छोटे-छोटे खंचे होगे इनके अंदर, rice and are well adapted to crush and grind the food, तो यह क्या करेंगे, food को कुछलने का काम करेंगे, और उसको grinding काम करेंगे, मतलब पीस देंगे food को, आगे है, जो चोथा पार्ट है, वो mollars, these are the last three teeth on the both side to both the jaw, there are the almost flat surface with the small projection for effective grinding of the food, उसके अंदर, मतलब छोटे प्रक्षिक्पन आपको मिलेंगे, ताकि जो food की, जो grinding है, जो पीसने का काम है, वो effective हो सके, मतलब ज्यादा तेजी से हो सके, ज्यादा अच्छे डंग से हो सके, last वाला, जो दांत होते हैं, उनको mollars बोलते है, the white substance that covers our teeth is called animal, it is the hardest substance in the body, सबसे hardest है, सबसे ज्यादा कठोर है, all of us have two sets of teeth in our lifetime, मतलब हमें जो पूरी उमर के अंदर, दो sets हमें teeth के मिलेंगे, पहले जो दूद वाले दांत होते हैं, और बाद में जो permanent teeth होते हैं, the first set erupts when we are babies and last until we are about eight years old, तो पहले दांत हैं, वो कभी reps होते हैं, मतलब कब उगते हैं वो जब हम छोटे होते हैं, babies होते हैं, उनके उगते हैं, उसके बाद जब वो आठ साल के होते हैं, वो धीरे-धीरे, मतलब, मतलब, आठ साल तक वो रहते हैं, these are known milk teeth, या temporary teeth, मतलब, वो बोल सकते हैं कि वो दूदिया दांत होते हैं, मतलब, temporary होते हैं, यह permanent नहीं होते, a child has only 20 such teeth, मतलब, यह श्रिफ 20 होते हैं, 10 हर एक जबडे में होते हैं, उपर नीचे, 10-10, 20 होगे total, these teeth fall out one by one are replaced by the permanent teeth, तो यह teeth क्या होते हैं, इक करके क्या है?